Hello and welcome to MM academy मैं हूं शशांक लखेरा। तो भाई Russia और चाइना जो है जॉइंटली मिलके एक बेस बनाएंगे मून में, और ये अमेरिका को एक बहुत ही बड़ा झटका है। और इस पे कई सारे आर्टिकल्स जो है पब्लिश हुए हैं। देखो पहले भी ये न्यूज़ थी कि आर्टेमिस जो प्रोजेक्ट है उसको जो है अमेरिका यहाँ पे लॉन्च करेगा, उसमें कई सारे जो देश हैं उनको भी यहाँ पे लाया जाएगा। और अगर आप पास्ट हिस्ट्री में भी जाओगे तो एक अमेरिका ने मिशन लॉन्च किया था जिसमें ये चाहते थे कि हम मून को जो है यहाँ पे एक्सप्लोर करें, मतलब मून पे जो है बेस बनाएं। ये करीब 1972 की बात है। लेकिन उस समय हुआ ये था कि अमेरिका जो है बुरी तरीके से फेल हो गया था क्योंकि इनके पास जो है बिल्कुल भी यहाँ पे फंडिंग नहीं थी। अब आज के समय Russia और चाइना यहाँ पे ये कह रहे हैं कि हम अपने मून बेस को जो है डेवलप करेंगे, एक बेस हम जो है मून पे बनाएंगे। ये रिसेंटली 1 जून 2022 को ये आर्टिकल जो है पब्लिश हुआ है। यह आप देख सकते हो, lunar research station, Russia China almost ready to ink pact on moon base that will rival Artemis accord. अब बेसिकली हो क्या रहा है यहाँ पे, देखो आर्टेमिस एकॉर्ड जो है एक प्रोग्राम अमेरिका लेके आया था कि हम जो है यहाँ पे बेस बनाएंगे, कहाँ पे, मून पे, जिससे वहाँ पे जो साइंटिस्ट है वो जो है यहाँ पे रह पाएंगे, जो बेसिकली जो लोग यहाँ पे जाते हैं स्पेस में वो यहाँ पे कुछ समय के लिए रह पाएंगे, वहाँ पे जो है एक्सप्लोर करेंगे और फिर जो है उनको वापस लाया जाएगा। इसके अलावा इस प्रोजेक्ट के अंदर ये भी था कि ह्यूमंस को भी जो है हम मून पे भेजेंगे, मतलब मून पे जो है एक हम दुनिया जो है बसाएंगे। लेकिन अब अगर आप ऑफिशियली देखोगे तो Russia चाइना जो आर्टेमिस एकॉर्ड है उसको यहाँ पे अपोज करने लगे हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि China and Russia are leading the opposition to the US led space called Artemis Accord. तो मेनली चाइना और Russia जो है आज के समय अमेरिका का खुल के यहाँ पे विरोध कर रहे हैं कि आपका जो आर्टेमिस प्रोजेक्ट है वो जो है काफ़ी लेट यहाँ पे चल रहा है, उसका कुछ अता पता है नहीं, उस पर जो है उतना तेज़ी से यहाँ पे वर्क नहीं चल रहा। और अब प्रेजेंटली अगर आप देखोगे तो जिस तरीके की सिचुएशन यहाँ पे बन रही है तो Russia चाइना जो है आपको दुनिया से अलग होते हुए नजर आएंगे। मतलब है तो ये दुनिया में, लेकिन ये जो है अपनी फ्रेंडशिप को जो है यहाँ पे ज़्यादा महत्व दे रहे हैं मेनली, और ये अपने प्रोजेक्ट्स को जो है अब यहाँ पे लॉन्च करना शुरू कर रहे हैं। और देखो जो आर्टेमिस एकॉर्ड्स था उसमें करीब 19 देश थे और उनका एम ये था कि हम मून पे जो है मिशन को लॉन्च करेंगे। इसके अलावा एक फ्रेमवर्क भी तैयार करेंगे जिससे नेचुरल रिसोर्सेज की माइनिंग हो पाए, इसके अलावा एक्सप्लोरिंग हो पाए मून में, इसके अलावा मार्स में, इसके अलावा जो और भी प्लैनेट्स हैं उन पे हम एक्सप्लोरेशन कर पाए। लेकिन अब अगर आप देखोगे तो खुल के Russia और चाइना जो है विरोध कर रहे हैं। इन्होंने यहाँ पे ये कह दिया है कि हम अपना जो है मून बेस बनाएंगे और इसके लिए जो इंक पैक्ट है, मतलब जो बेसिकली पूरा पैक्ट है वो यहाँ पे साइन होगा। देखो इसके लिए मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जिसको हम एमओयू कहते हैं वो तो बहुत पहले ही साइन हो गया था, लेकिन अब फाइनली जो है एक पैक्ट जो है यहाँ पे साइन होगा। पैक्ट मतलब कॉन्ट्रैक्ट होता है। लेकिन, लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन भी आता है कि आखिर मून ही क्यों, मून में ऐसी क्या चीज़ है जो सभी देश जो है यहाँ पे लगे हुए हैं। तो इस वीडियो में जो है काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज तो कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको डाउनलोड करना होगा, फिर आपको साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन पे आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा the M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी लॉगिन कर सकते हो। अब देखो, सबसे पहले तो यहाँ पे ये समझ लो कि मून बेस होता क्या है। मून बेस एक फैसिलिटी होती है जो कि मून की धरती पे, मून में जो धरती है, चंद्रमा पे जो धरती है, वहाँ एक फैसिलिटी को जो है हम डेवलप करेंगे, जिससे होगा क्या कि जो ह्यूमन एक्टिविटी है उसको लोग परफॉर्म कर पाए। जैसे लोग वहाँ पे रह पाए तो घर वहाँ पे बनाए जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा जो लूनर स्पेस स्टेशन है ऑर्बिट पे, उससे ये डिफरेंट होगा। और देखो ऑलरेडी इसके लिए जो artemis programme है वो यहाँ पे चल रहा है। और सिर्फ यही नहीं, 2015 में एक मून विलेज का कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे आया था, जो कि एक विलेज यहाँ पे डेवलप किया जाएगा, मतलब चंद्रमा में एक विलेज यहाँ पे बसाया जाएगा, एक गांव यहाँ पे बनाया जाएगा, जो कि बेसिकली पब्लिक प्राइवेट इन्वेस्टर्स होंगे, जो इंटरनेशनल पब्लिक प्राइवेट इन्वेस्टर है वो यहाँ पे निवेश करेंगे, साइंटिस्ट होंगे, इंजीनियर्स होंगे, यूनिवर्सिटीज होंगे, बिजनेसमैन होंगे, ये सब एक साथ आएंगे और अपने इंटरेस्ट और अपनी जो कैपेबिलिटी है कि ये मून में किस तरीके का विलेज यहाँ पे डेवलप कर सकते हैं, किस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे बना सकते हैं, उन सबको यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और ये जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा ये अलग-अलग पर्पस के लिए जो है डेवलप किया जाएगा। लेकिन अब सबसे पहले आपको समझना होगा कि artemis programme जो है ये था क्या। देखो artemis programme जो है एक ह्यूमन स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम था जो कि नासा इसको लेड कर रहा था, जिससे ये मून को जो है एक्सप्लोर करेगा। और एक इनका जो मिशन है वो यहाँ पे पास भी हुआ। और मेनली इनका एम ये था कि सबसे पहले जो लूनर साउथ पोल है उस पे ये टचडाउन करे, मतलब ये सबसे पहले पहुंचे 2025 पे। अगर ये सक्सेसफुल हो गया तो artemis programme जो है पूरी तरीके से यहाँ पे परफॉर्म किया जाएगा। तो first crew lunar landing mission जो है अपोलो के बाद 1972 के बाद एक फर्स्ट लूनर फ्लाइट को जो है यहाँ पे कंडक्ट किया गया। और मेनली यहाँ पे ये माना जाता है कि ये जो प्रोग्राम है ये मल्टी कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट है, जिसमें कि आपको गवर्नमेंट स्पेस एजेंसी, इसके अलावा प्राइवेट स्पेस फ्लाइट कंपनीज आपको देखने को मिलेगी। ना यहाँ पे जो है artemis programme के बारे में सब इन्फॉर्मेशन है, तो मैं आपको जो है यहाँ पे बता देता हूँ। तो बेसिकली आर्टेमिस एकॉर्ड जो है साइन किया गया था artemis programme के लिए, एक आर्टेमिस एकॉर्ड जो है साइन किया गया था। और आर्टेमिस एकॉर्ड एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो कि सरकार और जो artemis programme बेसिकली जो कई सारे देश हैं उनके बीच में यहाँ पे साइन किया गया था। 2022 में इसमें 21 देश थे, इसके अलावा जो टेरिटरीज थी जिन्होंने आर्टेमिस एकॉर्ड को जो है साइन किया था। वहीं अगर आप देखोगे तो 8 जो है यूरोप में है, 6 एशियाई देश हैं, 3 नॉर्थ अमेरिका के देश हैं, 2 ओशनिया हैं, इसके अलावा 2 साउथ अमेरिका कंट्रीज आपको देखने को मिलेगी। लेकिन अब आप यहाँ पे ये सोच रहे होगे कि भारत भी इसका मेंबर होगा? देखो जी नहीं, भारत जो है इसका मेंबर नहीं है। ये आप देख सकते हो इसके जो मेंबर हैं ये 13 अक्टूबर 2020 को बने थे। Australia, Bahrain, Brazil, Canada, Colombia, France, Isle of Man, Israel, Italy, Japan, South Korea, Luxembourg, Mexico, New Zealand, Poland, Romania, Singapore, Ukraine, United Arab Emirates और यूनाइटेड किंगडम और यूनाइटेड स्टेट। जो मेनली ये जो देश हैं वो आपको जो है इन सब के मेंबर्स देखने को मिलेंगे। तो ये बात तो थी artemis अकॉर्ड की और ये जो है आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन अब russia और चाइना ओपनली जो है जो प्रोग्राम यूएस यहाँ पे हेड कर रहा है artemis अकॉर्ड, उसको जो है ये क्या कर रहे हैं, उसको ये ओपनली अपोज कर रहे हैं। artemis अकॉर्ड में जैसा कि मैंने आपको बताया कि बहुत सारे जो है देश आपको देखने को मिलेंगे और मेनली ये यहाँ पे ये बोलता है कि 2025 तक हम जो है एक मिशन को यहाँ पे कंडक्ट करेंगे, मतलब मून में जो है एक तरीके से बेस तैयार कर लेंगे जिसमें जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उसकी हम माइनिंग करेंगे। अब देखो चाइना और russia आज के समय जो खुद का इंटरनेशनल लूनर रिसर्च स्टेशन है जिसको ये I R L S कहते हैं, इसको ये प्रमोट कर रहे हैं। और देखो ये एक ऑल्टरनेटिव है यूएस का artemis programme का। अब आपको पता है कि आज के समय किस तरीके की सिचुएशन है। और देखो russia और चाइना बहुत साल पहले से ही यहाँ पे प्लान कर रहे हैं, इस पे एमओयू भी साइन हो गया था कि हम मिलके जो है एक मून पे दुनिया जो है बसाएंगे, मतलब मून में एक बेस जो है तैयार करेंगे। अब आप यहाँ पे ये बोलोगे कि आखिरकार ऐसा क्यों हुआ कि russia और चाइना जो है वो अपने बेस को यहाँ पे डेवलप करने लगे। देखो सिंपली आपको यहाँ पे समझना होगा कि काफ़ी समय से जब artemis programme के यहाँ पे बात चल रही थी ना, तो यूएस जो है कई बार यहाँ पे russia से बात करता था, उसके बाद जो है बात यहाँ पे नहीं होती थी इसके बारे में। यूएस जो है कहीं फंडिंग को लेके परेशान था और यूएस जो है प्रॉपरली यहाँ पे इस पे कोई बात भी नहीं करता था। तो इसी को देखते हुए russia ने यहाँ पे ये कह दिया कि भैया अब जो है हम आपके साथ कोई भी मिशन नहीं करेंगे। और बिल्कुल आपको याद होगा कि यूरी गैगरिन जो कि फर्स्ट मैन थे स्पेस पे गए थे, वो कहाँ के थे? वो russia के थे। तो अब ऐसी बात है कि russia को बहुत ही ज़्यादा जो है नॉलेज है, इनका एक्सपीरियंस जो है बहुत ज़्यादा है। और प्रेजेंटली आज के समय सीनो रशियन मिशन जो है, जिसको हम चाइना russia मिशन कह रहे हैं, इसका एम ये है कि ये अपना जो है मून में बेस बनाएंगे और, और एक स्पेस स्टेशन को भी जो है और एक स्पेस स्टेशन को भी इंस्टॉल करेंगे लूनर ऑर्बिट में। और इसके लिए प्रॉपरली russia और चाइना की जो स्पेस एजेंसी है, russia की स्पेस एजेंसी को roscosmos कहते हैं, वही चाइना की स्पेस एजेंसी को चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म में सी एन एस एस को कहा जाता है। इन्होंने एक रोड मैप भी लेके आया है जिससे ये I R L S जो कि एक प्रोग्राम है उसको ये यहाँ पे डेवलप करेंगे। तो बेसिकली ग्लोबल स्पेस एक्सप्लोरेशन जो कॉन्फ्रेंस हुई G L E X two thousand twenty one में, उसमें जो पूरा रोड मैप है वो भी यहाँ पे बताया गया। तो इस रोड मैप के हिसाब से इस पूरे प्रोग्राम के तीन फेसेस जो है हमको देखने को मिल रहे हैं, वहीं पांच फैसिलिटीज हैं और नाइन मॉड्यूल्स हैं। तो इस तरीके से जो है इसको यहाँ पे प्लान किया गया है। इसमें लॉन्ग और शॉर्ट दोनों मिशन आपको देखने को मिलेंगे जो कि मून सरफेस और मून ऑर्बिट से रिलेटेड हैं। और यहाँ पे ये बताया जाता है कि इसको 2035 तक जो है पूरे तरीके से यहाँ पे कंप्लीट कर दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक सिस लूनर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी देखने को मिलेगा, जिससे एक राउंड ट्रिप का सपोर्ट देखने को मिलेगा अर्थ और मून के बीच में। इसके अलावा lunar orbiting, soft landing, take off जो लूनर सरफेस पे होगी, री एंट्री जो अर्थ पे होगी, इन सबको लेके इन्होंने जो है यहाँ पे सिस लूनर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी को जो है डेवलप करने के बारे में बात करी है। और देखो सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ इसमें russia और चाइना आपको देखने को मिलेंगे। russia और चाइना ने क्लियरली यहाँ पे ये कहा है कि ये और नेशंस को जो है इस पे ऐड करेंगे। I R S जो इनका मिशन है इसमें कई सारे देशों को जो है यहाँ पे लाया जाएगा। इनके जो है नेगोशिएशन यहाँ पे चल रहे हैं ई एस ए से, मतलब यूरोपियन स्पेस एजेंसी से, थाईलैंड से भी चल रहे हैं, यूएई से भी चल रहे हैं, सऊदी अरेबिया से भी चल रहे हैं। और देखो अभी तक इंडिया का जो है यहाँ पे कोई भी स्टैंड आपको देखने को नहीं मिलेगा। और देखो मेरे हिसाब से जिस तरीके से russia ने यूक्रेन पे यहाँ पे वॉर डिक्लेयर किया है तो कई सारे देश इस प्रोजेक्ट को जो है ज्वाइन नहीं करेंगे। लेकिन क्या इंडिया यहाँ पे ज्वाइन करेगा? देखो इंडिया जो है अपना खुद का भी यहाँ पे रास्ता बनाता है। आपको पता होगा कि कई सारे मिशंस जो है हमने खुद यहाँ पे करे हैं। इसके अलावा इंडिया ने तो ये भी अनाउंस किया था कि हमारा खुद का जो है स्पेस स्टेशन होगा। मतलब इंडिया जो है दुनिया से यहाँ पे अपने रास्ते खुद बनाता है। तो देखो इंडिया के पास तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन है, ये ज्वाइन भी कर सकते हैं, ये नहीं भी कर सकते। और तीसरा ऑप्शन ये है कि इंडिया जो है खुद जो है यहाँ पे इन सब चीज़ों को डेवलप करेगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि आखिरकार सब लोग मून पे यहाँ पे क्यों फोकस कर रहे हैं, इसका रीजन क्या है। देखो थोड़ा सा आपको समझना होगा, मून में जो है नेचुरल रिसोर्स के बहुत ज़्यादा भंडार हैं। जी हाँ, यहाँ पे हीलियम के आपको बहुत ही मेजर जो भंडार हैं वो देखने को मिलेंगे, बहुत ही मेजर डिपॉजिट देखने को मिलेंगे। और देखो मून पे अभी तक जो है किसी भी देश का हक नहीं है, लेकिन जो सबसे पहले यहाँ पे पहुंचेगा उसी का जो है पूरा एरिया होगा। तो जो पहले जाएगा वो जो है पहले पाएगा। तो बेसिकली अगर यहाँ पे russia और चाइना जो है जल्द से जल्द अपना जो बेस है वो तैयार कर लेते हैं मून पे, तो काफ़ी एरिया जो है उनका होगा और वो वहाँ से जो गैसेस हैं उनको जो है एक्सप्लोर करके यहाँ पे लेके आएंगे, जो कि एनर्जी बनाने में जो है बहुत ही हेल्प करने वाला है। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो है इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर कि इंडिया को ज्वाइन करना चाहिए या नहीं क्या। तो ये था इस वीडियो का, सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।